हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। यदि आपने हमारे स्टडी व्यू Education चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। तो स्टूडेंट, जैसे कि आपको पता ही है कि अभी Rajasthan high court stenographer 2023 की जो वैकेंसी चल रही है वो उसके एग्ज़ाम हो चल रही हैं, 9 October से 17 October तक चलेंगे उसके एग्ज़ाम। तो हम हमारे चैनल पर हर रोज़ की दोनों शिफ्ट की अपडेट देते हैं और कैसी Legal Dictation आई है, मिक्स आई है, स्पीड क्या रखी गई है, Efficiency कैसी आई है, एक्यूरेसी में क्या आया है, अल्ट की का यूज़ हो रहा है या नहीं हो रहा। वैसे भी हमने हमारे चैनल पर इन सभी क्वेश्चंस का आंसर देते हुए बहुत सारी वीडियो बनाई है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो प्लीज़ परीक्षा से पहले आप वो वीडियो देख लीजिए ताकि आपको परीक्षा में किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट ना रहे, आपके हर क्वेश्चन का जवाब दिया हुआ है। तो आज की जो Dictation है वो 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड से रहेगी। रेडी स्टार्ट। प्रत्यर्थी उन कारणवश जो केवल उन्हीं को ज्ञात होंगे, नौकरी के उम्मीदवारों को अधिवास प्रमाण पत्र प्रदान करने से इनकार करने के द्वारा जानबूझकर परेशान कर रहे थे, जिसके परिणाम स्वरूप अनेक छात्रों का जीवन और आजीविका के अवसर नष्ट हो रहे थे। विराम। पूर्व में भी अनेक पीड़ितों ने अपनी शिकायतों को इस माननीय न्यायालय के समक्ष अनेक रिट याचिकाओं के माध्यम से उठाया और उनके मामले को अंतिम रूप से निपटाए जाने के प्रयोजनार्थ इस माननीय उच्च न्यायालय के माननीय एकल न्यायाधीश द्वारा 2016 की रिट याचिका संख्या 203 रब्बे आलम बनाम मेघालय राज्य और अन्य एक एम जे एक सौ अट्ठाईस वाले मामले में एक विस्तृत आदेश पारित किया गया, जिसके अनुसार अधिवास प्रमाण पत्र जारी किए जाने के प्रयोजनार्थ अनिवार्य अवधि 5 दिन है और प्रमाण पत्र मात्र पुलिस रिपोर्ट के आधार पर जारी किया जाता है, जिसमें असफल होने पर माननीय न्यायालय के आदेश का अवमान माना जाएगा। विराम। इस मामले के याची ने भारतीय सेना में भर्ती के लिए आवेदन किया और इसी प्रयोजनार्थ उसने प्रत्यर्थियों के कार्यालय में तारीख 18 जनवरी 2018 को ऑनलाइन अधिवास प्रमाण पत्र के लिए आवेदन किया और यद्यपि आक्षेपित नहीं था, फिर भी याची ने समस्त दस्तावेज जैसे कि जन्म प्रमाण पत्र, माता पिता के संपूर्ण विवरण, समय के शैक्षणिक प्रमाण पत्र, राशन कार्ड इत्यादि भी प्रस्तुत कर दिए थे। विराम। फिर भी प्रत्यर्थी संख्या तीन दस माह बीत जाने के बावजूद याची के मामले में सोता रहा और याची भिखारी की भांति सैकड़ों बार एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के पास दौड़ता रहा और इन सब बातों के बावजूद याची ने समस्त क्षेत्रों में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया और उसको भारतीय सेना से अंतिम रूप से नियुक्ति पत्र भी प्राप्त हो गया। विराम। व्यथित होकर याची ने 2018 की रिट याचिका संख्या 415 इस न्यायालय के समक्ष फाइल की और इस न्यायालय ने तारीख 15 नवंबर 2018 के आदेश द्वारा प्रत्यर्थी को निर्देशित किया कि वे याची के मामले में पाँच दिनों के भीतर नियमानुसार विचार करें। विराम। उक्त आदेश प्राप्त होने पर प्रत्यर्थी दस माह से अधिक समय तक याची के मामले में सोते रहने के पश्चात अचानक नींद से जागे और क्रोध से उत्तेजित होते हुए और माननीय न्यायालय के आदेश का मजाक उड़ाते हुए गूढ़ भाषा में दो लाइन का आदेश याची के निवास पर देर रात्रि यह सूचित करते हुए पहुंचा दिया कि अधिवास प्रमाण पत्र के लिए याची का आदेश अस्वीकृत किया जा चुका है। विराम। अतः याची हाथ जोड़कर इस माननीय न्यायालय के समक्ष समुचित अनुतोष प्राप्त करने के लिए उपस्थित हुआ है। स्टॉप।
स्टूडेंट्स, आपसे एक बात और कहना चाहूँगी कि जैसे ही Rajasthan high court stenographer 2023 की परीक्षाएं समाप्त होगी, उसके बाद हम एसएससी stenographer और Rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड के थ्रू जो Rajasthan जो Rajasthan के अंदर stenographer की वैकेंसी निकलती है उसके प्री Exam की भी प्रिपरेशन हम हमारे चैनल पर करवाएंगे और स्टेनो की भी प्रिपरेशन हम हमारे चैनल पर करवाएंगे। तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि अब आगे आप कौन से stenographer की तैयारी कर रहे हो, कौन सी वैकेंसी की तैयारी कर रहे हो, कौन से डिपार्टमेंट के लिए आप कर रहे हो। फिर हम उसी से रिलेटेड है जो आपको कंटेंट देंगे और उसी के सिलेबस को फॉलो करेंगे। Thank you.